तो यहीं पर हमली बावो में केदारनाथ पंडाल के थीम केदारना थीम पर यह पंडाल बनने वपला है को बने जाए चाएगा तो मात्णजी के प्रतिमा को पूरा अच्छे तरीके से रेड़ी करके प्रिंट विगरा करके पुरा कपड़ा पैना दिया गया है और भाईया से पर्मिसन लेने के बाद आप आप देख सकते हैं तो है तो है तो है तो कैसा आप सबस्वारों सबका वेलका वाइन वलाग में तो गाईज आए डेट है आपका 13 अक्टूबर और अभी साम के बज़रें आपका दो बज़ के 45 मिनट पे और मैं फिर हाल आचुका हूं रशना दुर्गापुजा पंडाल का अपडेट देने के लिए और मैं अभी खड़ा हूं सीवम गली में जो सीवम संजीती होता है यहां पर देख सकते हैं आप हमारे पीछे माता जी की प्रतिमा आज आ चुकी है दो चार दिन पहले आप लोग बहुत ज़्यादा कमेंट कर रहते हैं अभी आप सिर्फ एंगल लगया गया था उसे यहां का अपडेट हम नहीं दे रहते हैं और आज यहां पर माताची की प्रत्मा भीयार सुके और एक दो दिन बाद यहां पर पेंटिंग का भी काम चालू कर दिया जाएगा चलते हैं आपको वीडियों दिखाते हैं कि रसाना पंडाल में क्या क्या आपडेट है जो भी लोग च पर इस बार भीया बता रहे हैं कि यहां पर नीचे पंडाल वनाया जाएगा और माताची की प्रत्मा जो आप देख सकते हैं यहां पर ऑर प्रतिमा है माता जी की और इसके बाद यहां पे एक और अलग से प्रतिमा लाए गया है यह है माता जी की प्रतिमा और तीनों को सेट करके एक जगा पे बनाया जाएगा जो आप फाइनल जब लग जाएगा मैं आपको अपडेट दिखाऊंगा बाकी चलते हम नेक्स्ट पंडाल पे जो दिया गया है अभी थोड़ा साब को क्लीप दिखाएंगे बाकी परदा के अंतर माता जी को पुरा मुझ खुक जो होता है बांद के रेडी कर दिया गया है और यह गादी मार का जो है पंडाल आप देख सकते हैं पुरा रेडी के कुछ डेपरेशन का काम है जो जो बाकी है क्या दिखेगा और गाईस देख सकते हैं हाँ पर माता जी की प्रतिमा को पुरा अच्छे तरीके से रेडी करके पेंट वगरा करके पुरा कपड़ा पहना दिया गया है और भहिया से परमिशन लेने के बाद अभी जो मुख है इनका ठका गया है और देखिए भहिया लोग मतलब यह परदा हटा रहे हैं ताकि आप लोगों को लिए दिखाए जा सके और काफी अच्छा देखिए एक ही फ्रेम में सारे प्रतिमा को सेट किया गया है और थोड़ा सा दूर से आपको दिखाते हैं और यह गाधी मार्क में है जो पंडाल आप देख सकते हैं और चलते हैं देखिए यहां पर काफी अच्छा वस्तर धार कराया गया है माता जी को पिरा कुछ खास अबडेट है इसको अभी तक हम अपने वीडियो में नहीं दिखाया थे इस साल अगले साल तो दिखाए थे बाकि यहां पूरा पंडाल को रेडी कर दिया गया है और माता रानी क चलते नेक्स पंडाल में आपको दिखाते हैं तो गाइज हम लोग आज चुके हैं स्री अमली बाबा जगदंबे पंडाल के पास और यहां का कुछ अपडेट रोज से खास नहीं है बागी चलके आपको अंदर से दिखाते हैं क्या पहले से अपडेट हुआ है और बागी आप लोग भीचे का सीन देखी लिए तो गाइज यहीं पर अमली बाबाबा में के दार्नाथ पंडाल के थीम पर पंडाल बनने वला है जो रशना में सबसे नंबर वन पर यह पंडाल होगा के दारनाथ के मंदीर के जैसे अकारमी इस पंडाल को बनाए जाएगा चलते हैं आरशद प्रतम दिखाते हैं माता जी की उनको भी पेणि मेंट करके रेडी कर दिया गया और आशब आनि करके पूरा व सत्प है और मुँख को धख यहँर रेडी कर दिया गया है सिर्फ पंडाल पंडाल का बाकी जो आप एदर देख सकते हैं वह वहिस DAY में हो जाएगा अ दो हैं आज चुखा हूं उत्रप्टी मौला में और यहां पर रश्मा का सबसे अलग मूर्ति हुटा है माताजी के प१ाझजी के प१ा यहांपर बन चुका है हर साल सबसे तुर्द पूझा में इस प१ुल्य रश्णा में प१्वा का रशणा है कभी लोग का रश्णा बनाये जाता है झो मोस्टका कवी और बीधी जो आपको चलत के अभी वीडियों दिखाएंगे अभी मैं वहीं पर खड़ा हूं जो मंदिर के संकर भवार के मंदिर के अंदर उस मादाजी की प्रतिमा को रखा जाता है तो देरना कर्टा चलते गाई दिखाते आपको और इस बार का सबसे ट्रेंडिंग यानि सबसे आपर itel है चैंदा सरे उसं से विंगलार चाहे थे उसके को थ्यार किया जा रहा है आप करीब से देख सकते हैं और आप देख सकते हैं साडी पी नहीं पहाँ मैं है पृश्व पेंट के हिसाप से इंगलन को एससे त्यार कि उनी की तरीके से दिख रहें। प्रतिमा होने वाली है जो आप लोग हमारे वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं और देखिए यहां पर आख मनाना बाकी है कि अभी पांच शे दिन बाकी है मतलब सुरू होने में पूजा को और यहां पर देख सकते हैं क्या कलाकारी किया गया है यहां पर माता जी को त्यार किया गया है तो चलते हैं जब नेश्ट पंडाल में कैसा लगा वीडियो कॉमेंट बाक्स में आप लोग जरू बताइएगा और क्या-क्या और देखना चाहते हैं वह भी जरू बताइएगा तो गाई जबी हम आचुके हैं बिंदवासनी पंडाल के पास और यहां पर देखिए माता रानी का खास कुछ अपडेट नहीं है जैसे पहले दिखाए थो वैसे अभी भी यहां पर पे पेंटिंग मेंगरा का काम कुछ चल नहीं रहा है और लग रहा इसी में सायद रखा चल ला है पर यहां पर रोड पर रखा जाता है और यह रहा कुछ देख सकते हैं आप लोग बस यही खास दूरगा पूजा पंडाल का अपडेट था और जो भी अपडेट आपको चाहिए होगा कॉमेंट बाक्स में जरूर बताइएगा और हम चाहते हैं कि आप डेली आप कुछ भी पूछना होगा आप कुमेंट बाक्स में पूछ सकते हैं और आप हमेश्टा अगर हम पर फालू भी कर सकते हैं बगल में आडि दिया गए तो चलते हैं गाज करते हैं वीडियो को इंड वीडियो देखने के लिए थैंक्यू पर पाट